Welcome to Mahesh Guruji की क्लास। क्या आपको अंग्रेजी लिखना, पढ़ना, बोलना नहीं आता? डोंट वरी, मैं आपके साथ हूं। मैं अक्सर कहता हूं मैं आपको सिखा के छोड़ूंगा। आज के वीडियो में धमाल है, मस्त जुगाड़ है। देखिए, सिर्फ ये 20 sentence structures आपको अंग्रेजी बोलना लिखना सिखा देंगे। अब देखो, वैसे तो टेंस पढ़ो, मॉडल्स पढ़ो, पर ले, लेकिन मैंने क्या कर दिया, निष्कर्ष दे दिया कि भैया सिर्फ ये 20 सेंटेंस स्ट्रक्चर पे काम कर ले तो आसानी से नॉर्मल बोलना, नॉर्मल लिखना सीख जाएगा। तो क्या है ये 20 सेंटेंस स्ट्रक्चर? लॉन्ग वीडियो नहीं है, बस पूरा देख लेना और हाँ स्क्रीनशॉट जरूर ले लेना, नोट कर लेना। जैसे किसी सेंटेंस में आया जाता है अंत में, तो आपको इसमें लगाना है गोज, जाता है या जाती है, ठीक है। ही हो, सी हो या कोई एक वचन हो तो गोज। अब यहाँ पे मैंने सब्जेक्ट नहीं लिखा क्योंकि जगह की कमी थी, सिर्फ मैन स्ट्रक्चर लिख दिया। हमको यही तो पकड़ना है। अब सब्जेक्ट तो जैसे राम है, अशोक है, कोई भी है, लेकिन वो जाता है, आता है, खाता है, तो यही आएगा। जैसे ही गोज, वह खाता है, ही ईट्स, वह पढ़ता है, ही रीड्स, वह लिखता है, ही राइट्स, इस तरह से। जाता हूं अगर आ गया तो फिर आपको लगाना पड़ेगा गो, बस ये ध्यान रखना। देखो इसमें थोड़ा चक्कर है, अगर सब्जेक्ट का चक्कर है, अगर सब्जेक्ट आई है, वी है, यू है, तो सिर्फ गो। अब जैसे देखो, मैं जाता हूं आई गो, हम जाते हैं वी गो, वे जाते हैं दे गो, इस तरह से आएगा। बस ये थोड़ा सा प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में थोड़ा सा चक्कर है और कुछ खास बात नहीं है। अगर आ जाए गया था, तो चाहे आई है, चाहे ही है, चाहे कोई भी है, वेंट लगाओगे आप। जैसे मैं गया था, आई वेंट। अब कहां गया था, I went to the market. आप कहीं भी जाओ वेंट आएगा। अब मैं जाऊं, तुम जाओ, वह जाए, लड़की जाए, कोई भी जाए, सबके साथ वेंट आएगा। बस यहां पे थोड़ा सावधान रहना, ही, सी या कोई एक हो तो वर्ब में एस और एस लगता है, और यदि आई, वी, यू, दे या ज्यादा है तो केवल वी वन आती है। जाएगा कोई भी हो, विल गो, वह जाएगा, ही विल गो, मैं जाऊंगा, आई विल गो, वे जाएंगे, दे विल गो। वे कहां जाएंगे उस जगह का नाम लिख दो, they will go to the market, इस तरह से। अगला है जा रहा है, तो क्या आ गया, इज गोइंग, ठीक है। जा रहे हैं आर गोइंग, जा रहा हूं एम गोइंग, इज एम आर एक ग्रुप है। जा रहा था वाज गोइंग, जा रहे थे वर गोइंग, जा रहा होगा विल बी गोइंग। अरे भाई सेंटेंस में सब्जेक्ट तो आता ही है, पीछे कुछ और वर्ड आ सकते हैं, लेकिन मेन स्ट्रक्चर क्या है जो आपकी अंग्रेजी को सही या गलत, आपके सेंटेंस को सही या गलत करता है, वो टेंस है, वो ये स्ट्रक्चर है, हेल्पिंग वर्ब मेन वर्ब कर, आपको इस पे काम करना होगा। जा चुका है, अब देखो कोई एक है तो हैज गॉन, और जा चुके हैं या मैं जा चुका हूं तो हैव गॉन, हैज हैव एक ग्रुप है। जाना पड़ता है, तो देखो अगर मजबूरी में, एक तो जाता हूं, एक जाना पड़ता है तो मजबूरी हो गई, ऑब्लिगेशन हो गई, तो फिर आप लिखोगे अगर एक है तो हैज टू गो, ठीक है। अच्छा उनको जाना पड़ता है तो they have to, has have एक ग्रुप है, यहाँ पे सब्जेक्ट का चक्कर है, अगर ही सी इट या कोई एक है तो हैज आएगा, आई वी यू दे ज्यादा है तो हैव आएगा। जाना पड़ा था पास्ट में, कोई मजबूरी थी तो हैड टू गो।
जा सकता है, अगर एबिलिटी है तो कैन गो। जा सकता था, पास्ट में क्षमता थी, कुड गो। जाना चाहिए, मतलब एक सलाह की बात है कि किसी को जाना चाहिए तो शुड गो। ये आपके मॉडल भी चल रहे हैं, यहाँ से, यहाँ से मॉडल शुरू हो गए, कैन, कुड, ये, ये ऑब्लिगेशन है, ये कुछ। अब देखो सर टेंस तो बारह है, आपने बारह टेंस की टेबल क्यों नहीं बनवाई? अरे टेंस बारह है, लेकिन जरूरी ये है, क्योंकि मैं तो बहुत साल से पढ़ा रहा हूं, तो निष्कर्ष है कि ज्यादातर सेंटेंस इन टेंस में से आते हैं। मॉडल ही बहुत सारे हैं, फिर ये कैन और सिर्फ ये क्यों करवाए? क्योंकि ज्यादातर इन्हीं के सेंटेंस निकलते हैं, बनते हैं, बोलते हैं, लिखने में काम में आते हैं। शुड गो। अब देखो अगर किसी को नॉर्मल जाना चाहिए शुड गो, जरूर जाना चाहिए तो फिर मस्ट मॉडल का यूज होता है, मस्ट गो। जाना चाहिए था ये भी तो बोल सकते हैं, यार तुझे कल वहां जाना चाहिए था, तो फिर शुड हैव गॉन। मॉडल्स के भी पास्ट होते हैं, शुड हैव गॉन। जरूर जाना चाहिए था, मस्ट हैव गॉन। जाना है, एक तो देखो जाता हूं, जाना पड़ता है, और जाना है प्लानिंग है यार मुझे जाना है, तो फिर जैसे मुझे जाना है तो एम टू गो। कोई लड़का उस जैसे कोई लड़का है उसे जाना तो ही इज टू गो, उनको जाना है दे आर टू गो, इसे हमारे ग्रुप है। जाने को है, एक तो जाना है और वह जाने को है, तो he is about to go. About को हम तब यूज करते हैं कोई काम होने को हो, कोई तत्पर है, तो इज अबाउट टू गो। मैं जाने को हूं, I am about to go. जाना था वाज टू गो, और जाने को था वाज अबाउट टू गो। तो इस तरह से ये आपके ट्वेंटी सबसे जरूरी स्ट्रक्चर हो गए। मैं अक्सर कहता हूं देखो बहुत सारे इंग्लिश है, बहुत सारे टॉपिक्स हैं, बहुत सारे सेंटेंस है, लेकिन इनसे काम चल जाता है, ज्यादातर ये काम में आते हैं। इसलिए तो मैंने कहा, हाँ एक खास बात, यहां पर मैंने विदाउट सब्जेक्ट दिए और थोड़ा थोड़ा सब्जेक्ट का मेंशन किया, तो आप चाहे तो इस टेबल में एक बार सब्जेक्ट लिख लिख के इस पे काम कर सकते हैं। लेकिन मैं आपके लिए होमवर्क भी लेकर आया हूं भाई, ये तो आपने जरूरी स्ट्रक्चर पढ़ लिए, बट इनको काम में भी तो लेना है अलग अलग वर्ब के साथ, तो वो काम मैं आपको बता के जा रहा हूं। लेकिन उस, उससे पहले, जाने से पहले एक छोटी सी जानकारी बहुत जरूरी है। यदि आपको हम पे ट्रस्ट है, भरोसा है कि सर सिखा सकते हैं, लेकिन हमारा सारा कंटेंट आपको सीक्वेंस में चाहिए, तो ये चीज़ अवेलेबल है। आप प्ले स्टोर पे जाइए, Mahesh Guruji ऐप है हमारा, उसको डाउनलोड करना, रजिस्टर करना, पेड कोर्स में जाना, वहाँ पे दो तीन कोर्सेज हैं। पहला कोर्स है English writing course, उसमें हमने आपको इंग्लिश लिखना सिखाया है।
जरूरी grammar करवाइए, सेंटेंस कैसे बनते हैं, अरेंजमेंट कैसे होते हैं। हाँ, साथ में राइटिंग सेक्शन भी है, कोई स्टूडेंट है तो लेटर कैसे लिखें, पैराग्राफ कैसे लिखें, स्टोरी कैसे लिखें, एप्लीकेशन कैसे लिखें, सीवी कैसे लिखें, ये भी कंटेंट उसके अंदर है। हाँ, सबसे खास बात, हर वीडियो के साथ पीडीएफ भी है, आप वीडियो में वीडियो देख सकते हो, पीडीएफ में पढ़ भी सकते हो। दूसरा कोर्स है complete English grammar course basic to advance. सारी English grammar को, सारे टॉपिक्स को सिलसिलेवार सीक्वेंस से करवाया है, उसमें भी हर टॉपिक के साथ पीडीएफ नोट्स है। उस, उस कोर्स का नाम बेसिक टू एडवांस, यानी बेसिक से टॉपिक को कवर करवाया, आगे फिर उसका एडवांस लेवल भी दिखाया है। अब सबसे खास बात, वो कोर्सेज, वो वीडियोज यूट्यूब पे नहीं है, वो, वो कंटेंट मैंने सीक्वेंस में अलग से तैयार किया, तो थोड़ी मेहनत लगी है, इसलिए थोड़ी सी फीस है, थोड़ा पे करना पड़ेगा। आप चाहें तो उन कोर्सेज को ज्वाइन कर सकते हैं, बाई कर सकते हैं, ज़्यादा फीस नहीं है, अफोर्डेबल है। नहीं करना चाहते बिल्कुल मत करना, फ्री में भी सिखा के छोड़ूंगा। अक्सर ऐसा जुगाड़ लाता रहता हूँ, जैसे आज लाया। मेन स्ट्रक्चर ये है, सेंटेंस कितना भी बड़ा हो उसमें देखो सब्जेक्ट तो आता ही है सबसे पहले, इनमें सबसे पहले कोई सब्जेक्ट, जैसे ही हैड टू गो, उसको जाना था, मुझे जाना था आई हैड टू गो, ठीक है, उनको जाना था दे हैड टू गो। अब कहाँ जाना था, जगह आ जाएगी। अगर वर्ब चेंज करें तो जैसे यहाँ पे माना आ, खाना आता तो खाता है ईट्स, खाता हूँ ईट, खाया था एट, खाएगा विल ईट, खा रहा है इज ईटिंग, खा रहा था वाज ईटिंग, खा रहा होगा विल बी ईटिंग, खा चुका है हैज ईटन, है ना। जो भी कोई वर्ब लो उसके साथ इसको बनाओ। वो क्या खा रहा है, कौन खा रहा है, तो सब्जेक्ट है, क्या खा रहा है वो चीज बाद में आ जाएगी, कब खा रहा है, मतलब सेंटेंस बड़ा भी हो सकता है, लेकिन मेन चीज कहाँ है जो सही और गलत होती है, वो ये स्ट्रक्चर है। और बीस ये स्ट्रक्चर सबसे ज्यादा काम में आते हैं। ये भी अगर आपने सीख लिए तो आप अंग्रेजी सीख जाओगे, ठीक है। अब जाते जाते आपको होमवर्क दे दूं तो ये आपका होमवर्क है। तो देखो वर्ब राइट के साथ आप राइट वर्ब लेना, मैंने ली गो, आप राइट वर्ब लेना के साथ 40 स्ट्रक्चर बनाना, 40 सेंटेंस बनाना। सब्जेक्ट कौन होगा, अब 40 क्यों, ये तो 20 है, एक बार सी के साथ और एक बार वी के साथ, ठीक है। जैसे आपने सी के साथ लिया तो कैसे लोगे, शुरुआत में कर दूं, सी वर्ब क्या थी, राइट, सी राइट्स, ठीक है। और उसके बाद यहां पे एक बार सब्जेक्ट चेंज करोगे तो वी ले लेना, फिर उसके बाद इसमें आ गया तो सी सी रोट है, सी विल राइट, इस तरह से। अब एक बार तो सी के साथ लिया, फिर एक बार वी के साथ लोगे, आप चाहो तो वर्ब चेंज कर लेना, प्रैक्टिस है यार। अरे वर्ब मत लेना, राइट कुछ आपको जो पसंद है वो ले लेना, चालीस नहीं हजारों सेंटेंस बना लेना, जितने बनाओगे उतना कॉन्फिडेंस आएगा, उतना लगेगा हाँ यार मैं सीख रहा हूँ। यहीं पे तो फंसते हैं, यहीं पे तो अटकते हैं। तो एक सरल सा वीडियो था आपकी प्रॉब्लम को सोल्यूशन करने का। एक मैंने सोचा कि यार ऐसे नहीं तो ऐसे सिखा दो, बस ऐसी जुगाड़बाजी लाता रहता हूँ, ठीक है। तो काफ़ी बातें हो चुकी, ये आप नोट कर लेना, स्क्रीनशॉट ले लेना, और इनका सॉल्यूशन करके चाहो तो आप कमेंट में आंसर भी लिख देना, कमेंट में ये चीज़ करके बता देना, ज़्यादा नहीं थोड़े करके दिखा देना, मुझे अच्छा लगेगा कि आप मेरे साथ जुड़े हुए हो, ठीक है। तो ये था वीडियो, ये थी बात, समझ में आ गया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नेक्स्ट टॉपिक क्या, नेक्स्ट आपको अंग्रेजी सिखाने की कोशिश के साथ, कोई नए जुगाड़ के साथ, तब तक के लिए बाय।